नमस्कार दोस्तों, मैं Dr Komal Behl, welcome to my YouTube channel. दोस्तों, इस एपिसोड में हम लोग डिस्कस करेंगे इंपॉर्टेंट सिक्सटी यानी कि साठ क्वेश्चंस एंड इसके आंसर्स भी मैं आपको साथ साथ में बताऊंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। गंगा तोय बिंदु छवि किसके संदर्भ में आया है? तो गंगा तोय बिंदु छवि जो है स्फटिका को कहा गया है। ग्रीन विट्रॉल क्या है? ग्रीन विट्रॉल जो है वो कासीस है। चरक अनुसार, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चरक अनुसार क्षार निर्माण में प्रयुक्त जल की मात्रा क्या होनी चाहिए? तो क्षार निर्माण में प्रयुक्त जल की मात्रा छः गुना होती है। विरल द्रवा किसको कहते हैं? विरल द्रवा जो है विलेपी को कहते हैं। जबकि जो मंड होता है वो सिकता रहित होता है। सिकता मतलब ग्रैन्यूल्स, तो सिकता रहित जो है वो मंड को कहा गया है, मतलब क्लियर लिक्विड। एंड पेया को सिकता युक्त कहा गया है, ठीक है। एंड यवागु को हम बहुसिकता युक्त कहते हैं। उपशय के कितने प्रकार होते हैं? उपशय के अठारह प्रकार होते हैं। वृश्चिक दंशवंत पीड़ा किसमें होती है? बहुत कॉमन एंड बहुत पॉपुलर क्वेश्चन है। तो वृश्चिक दंशवत पीड़ा जो है आमवात में होती है। कांडेक्षु संकाशम मूत्र किसमें होता है? इक्षु वालिका रसमेह में, ठीक है। कांडेक्षु रस संकाशम मूत्र त्याग होता है इक्षु वालिका रसमेह में। ख वैगुण्य आवश्यक किस चीज़ के लिए है? दोषों के समूर्छना के लिए या स्रोतोदुष्टि के लिए या स्थान संशय के लिए या सभी के लिए। ख वैगुण्य होता क्या है? देखिए, ख वैगुण्य जो होता है हमारे शरीर में आ, कोई एक स्थान जो होता है आ, उसमें अगर थोड़ी सी कमज़ोरी हो तो दोष जब प्रकोपित होते हैं तो उस कमज़ोर स्थान को ख वैगुण्य कहते हैं। तो उस ख वैगुण्य स्थान पे जाकर आश्रित हो जाते हैं, ठीक है। किसी के हृदय में फॉर एग्जांपल वीकनेस है या किसी की किडनीज में वीकनेस है तो वहीं पे आश्रित होकर वो रोग उत्पन्न करते हैं। तो ख वैगुण्य जो होता है दोषों के स्थान संशय के लिए आवश्यक होता है। निम्नलिखित में से किस कुष्ठ में वात की प्रधानता रहती है? तो वात की प्रधानता परिसर्प में रहती है और कपाल कुष्ठ में रहती है। नेक्स्ट, इस राज्य क्षमा के षड रूप में कौन सा लक्षण नहीं मिलता? रक्तपित्त नहीं मिलता। वातिक शर्ति में निषेध क्या है? लंघन एंड संशोधन। दोषे वेगे च विगते सुप्तवत प्रतिबुद्धते, ये किसके लिए कहा गया है? इसका मतलब क्या होता है? देखिए, जब दोष का वेग आता है तब सुप्तवत मतलब कि जैसे सोए हुए इंसान को कुछ पता नहीं चलता कि क्या हो रहा है सराउंडिंग्स में, वैसे ही जब दोष का वेग आता है तो जिस रोगी को दोषों का वेग आता है उस वेग में वो सुप्तवत अवस्था में होता है, मतलब कि उसको कुछ भी होता है, दौरा पड़ता है, सीजर होता है तो उसको पता नहीं चलता। तो ये अपस्मार में होता है। दोषे वेगे च विगते सुप्तवत प्रतिबुद्धते। पंचगव्य घृत का प्रयोग नहीं करते हैं किसमें? कामला में, अपस्मार में, ज्वर में कि ननोपता। तो पंचगव्य पंचगव्य घृत का प्रयोग जो है कामला, अपस्मार, ज्वर तीनों में किया जाता है। तो इसका आंसर है नन।
स्नेह वस्ती के व्यापक कितने होते हैं? छः। हृत पीड़न कौन से विष का लक्षण है? फल का, पुष्प का, शीर का, धातु का। तो हृत पीड़न जो है धातु विष का लक्षण है। चरक और सुश्रुत के अनुसार विष के वेग कितने होते हैं? देखिए चरक जी के अनुसार विष के वेग है अठारह एंड सुश्रुत जी के अनुसार विष के वेग है सात। विष चिकित्सा चरक के किस चतुष्क में वर्णित है? भीषण चतुष्क, रोग चतुष्क या कल्पना चतुष्क? तो तीनों में ही विष चिकित्सा वर्णित नहीं है, क्योंकि ये चरक के जो उत्तरार्ध पाठ है वॉल्यूम टू, उसके चिकित्सा स्थान के चैप्टर नंबर ट्वेंटी थर्ड जो है उसमें विष चिकित्सा वर्णित है। रूल ऑफ नाइन किस चीज़ से संबंधित है? रूल ऑफ नाइन संबंधित है बर्न से। आईबीसी तीन सौ छत्तीस संबंधित है रेप से, ठीक है। मैत्री, कारुण्यम, आर्तिशु ये गुण किसके हैं? ये गुण जो है वैद्य वृत्ति है, ठीक है। मैत्री, करुणा, आर्तेशु। आचार्य चरक के अनुसार लवण कर्म क्या करता है? विष्यंदन, ठीक है। गूढ़ लिंग व्याधि का अनुमान निम्न में से किससे करते हैं? तो हमेशा याद रखिए कि गूढ़ लिंग व्याधि का अनुमान जो है उपशय और अनुपशय से किया जाता है। अग्निकर्म और क्षार कर्म निम्न में से किस धातु प्रदोषज विकार के लिए बताया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो ये मांसज प्रदोषज में प्रयोग किया जाता है अग्निकर्म और क्षार कर्म। निदान अर्थ कर रोग के संदर्भ में निम्न में से कौन सा विकल्प सत्य है? तो मैं इसका आपको डायरेक्ट बता देती हूँ। सबसे पहले तो ये देखिए कि जो निदान अर्थ का रोग होते हैं वो होते क्या हैं। देखिए जब प्राइमरी रोग होता है उसके कारण जब सेकेंडरी रोग उत्पन्न होता है दैट इज़ कॉल्ड निदान अर्थ का रोग। जब एक रोग दूसरे रोग की उत्पत्ति में कारण बनता है दैट इज़ कॉल्ड निदान अर्थ का रोग। तो जब प्रतिश्याय होता है, प्रतिश्याय से कास होता है, कास से क्षय होता है, तो ये जो सीक्वेंस है ये करेक्ट है निदान अर्थ का रोग के लिए। सर्व इंद्रियाणी सर्व अवयव कौन से महीने में उत्पन्न होते हैं? तो तृतीय गर्भमास में उत्पन्न होते हैं। गर्भिणी में उदावर्त रोग की चिकित्सा कैसे करते हैं? निरूहबस्ती से। असाध्य आर्तव के दोष कितने होते हैं? पाँच। दर्भ संस्तर शाइनी ये किसको कहा गया है? दर्भ संस्तर शाइनी ऋतुमती को कहा गया है। कि किसकी चिकित्सा में क्या प्रयोग होता है? इसमें चंदन, कोलोदक, मृणाल सब कुछ प्रयोग होता है। दंत उत्पत्ति का कारण क्या है? रस और अस्थि। क्षीर अन्नाद की औषधि मात्रा कितनी होती है? कोल अस्थि प्रमाण। पारिगर्भिक की चिकित्सा कैसे होती है? अग्निदीपन से। दूध कट्टा किसको कहते हैं? पारिगर्भिक को। ओष्ठ भेद इनमें से कौन से हैं? खंड ओष्ठ, सहज व्याधि या वातज व्याधि? तो ओष्ठ भेद तीनों हैं, खंड ओष्ठ भी है, सहज व्याधि भी है और वातज व्याधि भी है। जातम जातम जलम स्त्राव्यमेव किसके लिए कहा है? तो जातम जातम बलम स्त्राव्यमेव जो है छिद्र उत्तर के लिए कहा है।
पिपीला पिपली वर्धमान रसायन किस रूप में प्रयोग करना चाहिए बलवान व्यक्ति में? तो ये कल्क रूप में प्रयोग करना चाहिए। ज्वर की प्रवृत्ति जो है किससे होती है? तो इसका आंसर है दोनों, मतलब कि रुद्रकोप से भी होती है और परिग्रह से भी होती है। लशुन शीर, ये इंपॉर्टेंट है। लशुन शीर का जो रोग अधिकार है वो क्या है? लशुन शीर का रोग अधिकार है गुल्म। दोस्तों इसमें सारे क्वेश्चंस जो हैं कई बार आ चुके हैं, ठीक है, तो ध्यान से सुनिए। एलादि गुटिका की मात्रा कितनी होती है? इसकी मात्रा एक अक्ष भी होती है, एक कर्ष भी होती है और एक तोला भी होती है। अत्यधिक प्रवृद्ध अवस्था में नेत्र और कर्ण को नष्ट कर देता है क्या? अर्धाव भेदक, मतलब माइग्रेन। रक्त के नस्य का प्रयोग कब करते हैं? कृमिज शिरोरोग में। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। असाध्य क्या नहीं है? वातिक लिंगनाश, पित्तक लिंगनाश, कफज लिंगनाश या रक्तज लिंगनाश। तो कफज लिंगनाश असाध्य नहीं है, ये साध्य है। कार्पासी फल सन्निभम किसको कहा है? तुंडी केरी को। नेत्र रोग की संख्या सुश्रुत के अनुसार कितनी होती है? सेवेंटी सिक्स। कॉब्जियम किसका लक्षण है? स्नायुविद्ध का। यंत्रण किसे, कितने प्रकार के होते हैं? यंत्रण जो है तीन प्रकार के होते हैं। एंड शब्द प्रादुर्भाव किसका लक्षण है? त्वचा दग्ध का। कौन से भगंदर में छिद्र स्राव होता है? शतपूनक, ठीक है। और नेक्स्ट है कि चिर उत्थान प्रकाशम, सॉरी चिर उत्थान प्रपाकश्च किस विधृति के लिए कहा गया है? जो चिर उत्थान प्रपाकश्च, इसमें आंसर है वातिक, बट मुझे ठीक नहीं लग रहा, मैं इसको कंफर्म करके आपको बताती हूँ। नेक्स्ट इसकी हमने ये मैच करना है कि किसका टाइम पीरियड कितना है। तो चक्रपाणी जी का टाइम पीरियड है ग्यारहवीं सदी, जेचर जी का नौवीं सदी, शाडंगधर जी का तेरहवीं सदी एंड डलहन जी का सोलहवीं सदी, सॉरी बारहवीं सदी। वैदिक शब्द सिंधु किसकी रचना है? वैदिक शब्द सिंधु उमा उमेश चंद्र गुप्त जी ने लिखी है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर कि अष्टांग संग्रह के अनुसार प्रजा उत्पादन हेतु पुरुष एवं स्त्री की आयु कितनी होती है? तो पुरुष की पच्चीस और स्त्री की सोलह। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि त्रिफला तिमिर घना नाम उक्त कथन है वाग्भट जी का। स्याव स्यादवाद किस दर्शन से संबंधित है? तो स्यादवाद जैन दर्शन से संबंधित है। जैन दर्शन के अनुसार पदार्थों की संख्या कितनी होती है? छः। दिशाओं की संख्या कितनी होती है? दस। अनुपलब्धि प्रमाण को निम्न में से किस दर्शन ने माना है? इसका आंसर है वेदांत दर्शन ने। ऋषि क्लिष्ट निम्न में से किससे संबंधित है? ऋषि क्लिष्ट अर्थ आश्रय से संबंधित है। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा ये पेपर ख़त्म होता है एंड जल्दी आपके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन पेपर अपलोड करेंगे ताकि आपकी प्रिपरेशन के साथ साथ प्रैक्टिस भी होती रहे। धन्यवाद।